Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों aaj ke es video mai aap log सीखेंगे future perfect tense. इसमें हमने इसकी पहचान और तीनों टाइप के examples लिए हुए हैं, अफर्मेटिव, निगेटिव और इंट्रोगेटिव के। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले future perfect tense की पहचान जान लेते हैं, कैसे पता चलेगा कौन सा है tense ये। तो जिन हिंदी वाक्यों के अंत में चुकेगा या चुकेगी, चुकेगे या चुकूँगा आदि शब्द आ जाएं तो वे सेंटेंस future perfect tense के होते हैं। इसमें दो कार्यों का वर्णन हो सकता है। यहाँ पर हम दूसरा टाइप का सेंटेंस होगा वो अभी बताएंगे। इसका सबसे पहले रूल जान लीजिए। इसमें आई बी के साथ शैल have लगेगा। बाकी जितने भी सब्जेक्ट होंगे he she it you we they या किसी का नेम, तब वहाँ पर will have लगेगा। तो यहाँ पर दूसरा जो कॉन्सेप्ट है, यदि वाक्य में दो कार्यों का वर्णन हो तो पहले होने वाले कार्य को future perfect tense में बनाएंगे और जो अगर बाद में समाप्त होने वाला कार्य होगा उसे Present Indefinite Tense में बनाया जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एक सेंटेंस लेते हैं, मेरे आने से पहले तुम यह कार्य कर चुकोगे। तो यहाँ पर दो कार्य हुए हैं, तुम यह कार्य कर चुकोगे, ये काम पहले हुआ है, तो इसे सबसे पहले ट्रांसलेट करेंगे, you will have done this work before I come. तो इस तरह से ये बन जाएगा। अब देखते हैं यहाँ पर इसका स्ट्रक्चर अफर्मेटिव सेंटेंस का। तो सबसे पहले अफर्मेटिव सेंटेंस को बनाने के लिए हमें ये वाला स्ट्रक्चर यूज करना है। यहाँ पर सबसे पहले सब्जेक्ट will have और शैल have लगेगा, इसमें से कोई एक चीज़ यूज करना है और वर्ब की तीसरी फॉर्म आएगी, फिर ऑब्जेक्ट लास्ट में फुल स्टॉप लगाना है। तो इसमें के कुछ एग्जाम्पल हैं, उन्हें सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर पहला एग्जाम्पल लिखा हुआ है, शाम तक वह आगरा पहुँच चुकेगा। तो इसमें सबसे पहले देखिए वह लिखा है, ये है सब्जेक्ट, तो इसको इंग्लिश में लिखेंगे ही। तो यहाँ पर सबसे पहले ही हो जाएगा, इसमें लगेगा will have, तो will have लिख लिया, will have third form लिखेंगे। अब रीच मीन्स पहुँचना होता है, तो R E C H E D reached, ये थर्ड फॉर्म हो गई। आगरा है तो यहाँ पर आगरा हो जाएगा, ए जी आर ए आगरा। शाम तक, तो यहाँ पर बाई यूज करेंगे, by evening, E B E N और I N G. तो इस तरह से पहला सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पर दूसरा इसका एग्जाम्पल लिखा हुआ है, राम कल तक अपना कार्य समाप्त कर चुकेगा। तो इस सेंटेंस में राम जो है वो है सब्जेक्ट, तो सबसे पहले यहाँ पर राम की लिखी जाएगी, तो आर ए एम राम, यहाँ पर भी will have का यूज करेंगे, हैव अब इसके बाद कार्य समाप्त करना की होती है फिनिश, तो फिनिश मीन्स समाप्त करना, F I N I S H E D finished, third form हो जाएगी फिनिश्ड। अपना कार्य तो हिज वर्क हो जाएगा, हिज वर्क। कल तक है तो यहाँ पर लिखेंगे बाई टुमारो, आने वाला जब कल हो तो फ्यूचर में टुमारो लिखेंगे। तो इस तरह से हो जाएगा दूसरा कंप्लीट। और यहाँ पर तीसरा जो एग्जाम्पल लिखा है, यहाँ पर दो कार्यों का वर्णन हुआ है। जैसे लिखा है मेरे जाने से पहले तुम यहाँ से जा चुकोगे, तो इस सेंटेंस में तुम यहाँ से जा चुकोगे ये बाद पहले कार्य हुआ है और मेरे जाने वाला ये बाद में हुआ है। तो सबसे पहले इसकी बनाएंगे तुम यहाँ से जा चुकोगे, तो इसके लिए यू लिखेंगे, you means होता है तुम। अब will have ये वाला जो लगेगा फार्मूला ये परफेक्ट का ही लगेगा फ्यूचर का, यू विल हैव बीन इतना लिख लिया। जाना की गो होती है थर्ड फॉर्म गॉन लिखेंगे, गॉन फ्रॉम हियर यहाँ से, फ्रॉम हियर। अब बाकी जो सेंटेंस है मेरे जाने से पहले, तो पहले के लिए हमें बिफोर यूज करना होगा। बिफोर मीन्स होता है पहले, और इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनाना है तो आई गो जाना है यहाँ पर तो गो हो जाएगा सिंपल। तो इस तरह से तीसरा वाला कंप्लीट हुआ। चौथा यहाँ पर एग्जाम्पल है, तुम्हारे यहाँ पहुँचने से पहले पिताजी आ चुकेंगे। तो इसमें जो पिताजी वाला सेंटेंस है इसे पहले लिखेंगे, तो यहाँ पर फादर लिखेंगे, सब्जेक्ट है father, F A T H E R, father will have, will have लिखने के बाद ये थर्ड फॉर्म कम की कम ही रहेगी, सेकेंड फॉर्म केम होती है तो कम केम कम। अब यहाँ पर पहले की बिफोर यूज करेंगे, बिफोर तुम्हारे यहाँ पहुँचने, तो यू लिखेंगे यहाँ पर। अब ये इसे इंडेफिनिट में बनाना है, you reach, R E A C H reach, और यहाँ हियर। तो इस तरह से अफर्मेटिव के चारों एग्जाम्पल कंप्लीट हुए। अब देखते हैं निगेटिव के। तो इस पार्ट में सभी सेंटेंस जो हैं चारों एग्जाम्पल निगेटिव के हैं। निगेटिव का स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार लिखेंगे, सब्जेक्ट फिर विल नॉट हैव, यहाँ पर बीच में नॉट रहेगा, विल और हैव के बीच में लगेगा। शैल लगाना है तो उसमें शैल हैव के बीच में लगेगा। फिर वर्ब की तीसरी फॉर्म ऑब्जेक्ट। अगर वो दूसरा टाइप का सेंटेंस होगा तो उसका स्ट्रक्चर प्रेजेंट इंडेफिनिट में आगे बनेगा, तो वो एग्जाम्पल होगा, आगे बताएंगे। तो यहाँ पर पहला एग्जाम्पल लिखा है, वह शाम तक अपने कपड़े धो चुकेगी। तो यहाँ पर चुकेगी है तो लड़की है, सी लिखेंगे इसको, सी मीन्स होता है वह, सी लिख लिया। अब इसके बाद बिल लगेगा। बिल नॉट वाला है इसलिए नॉट के लिए, नहीं के लिए नॉट. अब हैव बीच में ये हैव लिखेंगे। धोना की वॉश, तो यहाँ पर हो जाएगी washed, W A S H E D washed. अपने कपड़े हैं तो हर क्लॉथ हो जाएगा, her cloth, C L O T H E S, cloth means कपड़े होता है। शाम तक है तो बाई इवनिंग हो जाएगा यहाँ पर, बाई इवनिंग। इस तरह से निगेटिव का कंप्लीट हुआ। और दूसरा है एग्जाम्पल इसका, हम सुबह तक दिल्ली नहीं पहुँच चुकेंगे। तो इसमें सब्जेक्ट है वी लिखेंगे, इसे पहले लिखेंगे वी, इसमें लगेगा सेल, आई बी के साथ सेल लगता है, निगेटिव है तो नॉट यूज करेंगे। अब लिखेंगे हैव, थर्ड फॉर्म पहुंचना की रीच होती है, यहाँ पर ई डी लगाएंगे तो रीच्ड हो जाएगा, रीच्ड। और दिल्ली, दिल्ली पहुंचने की बात हो रही है तो ऑब्जेक्ट है यहाँ पर दिल्ली। अब यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है सुबह तक, तो बाय मॉर्निंग करेंगे, बाय मॉर्निंग। तो इस तरह से कंप्लीट हुआ दूसरा एग्जाम्पल। और इसका तीसरा है, तुम्हारे आने से पहले रवि नहीं जा चुकेगा। तो यहाँ पर दो सेंटेंस एक में ही है, तो रवि नहीं जा चुकेगा, इसको पहले बना लेंगे। तो यहाँ पर हो गया रवि, ये सब्जेक्ट हुआ, नॉट वाला है, यहाँ पर will use कर लेते हैं, नॉट बीच में रहेगा। अब हैव लगेगा, गो मीन्स जाना, यहाँ पर थर्ड फॉर्म लिखेंगे तो गॉन हो जाएगा। अब कहाँ जा चुका वो ऑब्जेक्ट है नहीं तो इसे छोड़ देंगे आगे का, फिर बिफोर लिखेंगे सीधे। बिफोर मीन्स होता है पहले, तुम्हारे आने से है तो you come, यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म लगेगी, बन गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल इसका लिखा हुआ है चौथा, उसके नहाने से पहले पिताजी नहीं आ चुकेंगे। तो यहाँ पर पिताजी वाला सेंटेंस है उसे पहले लिखेंगे, तो यहाँ पर फादर लिखेंगे, सब्जेक्ट है फादर, will not have, आना की होती है कम, यहाँ पर थर्ड फॉर्म कम ही रहेगी, कम बिफोर। अब यहाँ पर उसके है तो ही लिखेंगे, ये है इंडेफिनिट में बनाएंगे तो ही, नहाने की होती है टेक बाथ, तो यहाँ पर हो जाएगा takes bath, takes a bath.
Complete. तो इस तरह से चारों एग्जाम्पल निगेटिव के कंप्लीट हुए। अब देखते हैं इंट्रोगेटिव के। फ्यूचर परफेक्ट का जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यहाँ पर दो स्ट्रक्चर यूज किए गए हैं। पहला वाला जो स्ट्रक्चर है will shall शुरुआत में है, वो फर्स्ट टाइप वाला इंट्रोगेटिव होगा, यस नो टाइप वाले, जिसमें क्या शुरुआत में आएगा वहाँ पर लगेगा। तो फर्स्ट टाइप का इंट्रोगेटिव शैल और विल पहले लिखेंगे, फिर सब्जेक्ट, अगर सेंटेंस में नहीं है तो नॉट लगाइए, नहीं तो छोड़ देंगे। फिर सब्जेक्ट के बाद जस्ट हैव लगेगा, फिर थर्ड फॉर्म ऑब्जेक्ट, लास्ट में ये क्वेश्चन मार्क। अगर अदर वर्ड है तो उन्हें लिख लेंगे। नीचे वाला जो स्ट्रक्चर है क्वेश्चन वर्ड, तो यहाँ पर ये डब्ल्यू एच वर्ड होते हैं, तो इनको पहले लिखेंगे, जैसे वेयर, what, Y. तो इनको लिखने के बाद उसके स्पेलिंग के बाद शैल या विल लगाएंगे। फिर आगे सेम है स्ट्रक्चर, सब्जेक्ट अगर नॉट वाला है तो लगाइए, नहीं तो छोड़ देंगे। Have B three object rest part आगे होगा तो वो भी लगाएंगे, नहीं तो क्वेश्चन मार्क लगाइए, बन जाएगा आगे का। तो यहाँ पर जो एग्जाम्पल हैं उन्हें सॉल्व करते हैं। अभी देखते हैं इसको बना के। लिखा है पहला एग्जाम्पल, क्या वह चार बजे तक उठ चुकेगा। यहाँ पर क्या आ गया है, वह देखते हैं, वह है तो ही होगा, ही के साथ विल लगता है, तो यहाँ हेल्पिंग वर्ब से शुरुआत करना होता है, will he. अब इसमें जस्ट हैव लगेगा, सब्जेक्ट के बाद हैव लग जाएगा। अब यहाँ पर उठना की गेटअप होती है और थर्ड फॉर्म गॉट अप हो जाएगी, G O T got up, got up लिख दिया। अब हो जाएगा बाई, चार बजे तक है, by four o'clock, C L O C K, last में ये क्वेश्चन मार्क लगाइए, कंप्लीट। अगला एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है, क्या राजू कार से लखनऊ नहीं पहुँचेगा। तो इसमें बनाने के लिए सबसे पहले विल लग जाएगा, क्योंकि ये राजू किसी नाम है, यहाँ पर विल लिखेंगे, शैल नहीं यूज करना है। तो W I double L will, अब राजू की हो जाएगी R A J U Raju. अब यहाँ पर नहीं वाला सेंटेंस है साथ में, तो हमें सब्जेक्ट के बाद नॉट, अब लगाना है हैव, नॉट हैव. पहुँचना के रीच, यहाँ पर थर्ड फॉर्म हो जाएगी रीच्ड। अब लखनऊ है तो ये ऑब्जेक्ट यहाँ पर लिखते हैं L U C K N O W Lucknow, और कार से है तो बाई कार हो जाएगा, बाई कार, क्वेश्चन मार्क लगाइए, बन गया। तीसरा इसका एग्जाम्पल लिखा हुआ है, जनवरी से पहले तुम कहाँ कहाँ घूम चुकोगे। तो इस सेंटेंस में कहाँ बीच में आ रहा है तो उसकी स्पेलिंग पहले लिखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले वेयर यूज करेंगे, वेयर मीन्स होता है कहाँ, W H E R E where.
अब विल लगाएंगे, ये देखो डब्ल्यू एच वर्ड पहले लिखेंगे फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लिखे जाएंगे विल या सेल। तो हमने विल लगाया, यू के साथ विल ही लगता है। अब सब्जेक्ट you है तो यू यहाँ पर होगा, यहाँ पर नॉट वाला है नहीं, छोड़ देंगे तो हैव सीधे आ जाएगा। हैव घूमना या विजिट करना सेम ही है, कहाँ कहाँ जा चुके होंगे तो यहाँ पर विजिटेड यूज करेंगे, बी आई एस आई और T E D visited. Visit होता है दर्शन करना, यहाँ पर थर्ड फॉर्म घूम चुके हैं तो विजिटेड हो गया। और जनवरी से पहले है तो बिफोर वाला है, पहले के लिए बिफोर, और जनवरी यहाँ पर J A N U A R Y January. इसका लास्ट एग्जाम्पल यहाँ पर लिखा हुआ है, माली के आने से पहले लड़के फल क्यों तोड़ चुकेंगे। तो इसमें पहले जो काम हुआ है उसे पहले लिखेंगे, तो यहाँ पर लड़के फल तोड़ चुके हैं, ये वाला पहले काम हुआ है, लेकिन यहाँ पर क्यों भी आ रहा है साथ में, तो वाई से स्टार्टिंग करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले वाई लिखेंगे, W H Y, Y means होता है क्यों। अब इसमें बिल लगाएंगे, बिल सब्जेक्ट है लड़के, तो यहाँ पर हो जाएगा the boys. साथ में निगेटिव सेंटेंस है तो not use करिएगा। इसके बाद हैव, ये स्ट्रक्चर से हमने लिखा है हैव। अब इसके बाद तोड़ना की होती है प्लक, तो थर्ड फॉर्म हो जाएगी plucked, P L U C K E D plucked हो गया। द फल है तो फ्रूट हो जाएगा, F R U I T S fruits, ये फल की लिख दिया। पहले की बी फोर होती है तो यहाँ पर बी फोर यूज करेंगे, बी फोर मीन्स पहले। और माली के आने से ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट में बनेगा, तो माली की होती है गार्डन, ए, गार्डनर, तो यहाँ पर हो जाएगा the gardener, G A R D E N E R, gardener means माली। और यहाँ पर आना की होती है कम, जब सिंगुलर सब्जेक्ट होगा तो यस या यस लगेगा, तो यहाँ पर कम्स हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इंट्रोगेटिव के चारों एग्जाम्पल कंप्लीट करा दिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लो और अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर भी कीजिएगा। और हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि लास्ट वीडियो होने वाला है टेंसेस पे।